जय हिंद, जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों। दोस्तों आपका एक बार फिर से स्वागत है इस Divyansh Birthare यूट्यूब चैनल पर। जिन लोगों ने भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो सब्सक्राइब तो कर ही दें इस चैनल को, क्योंकि अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो इस चैनल पर जो भी चीज़ प्रोवाइड करवाई जाती है वो सिर्फ और सिर्फ एग्ज़ाम ओरिएंटेड है, एग्ज़ाम से रिलेटेड है। कोई फालतू की चीज़ें हम पोस्ट नहीं करते हैं, कोई फालतू की चीज़ें हम आपको बताते नहीं हैं। बहुत सारी ट्रिक्स एंड हैक्स आपको इस एक चैनल पर मिलेंगी जो आपको हेल्प, बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी आपको एग्ज़ाम को गो थ्रू करने में। ठीक है दोस्तों, तो ये दूसरा लेक्चर है हमारा current affairs का। जैसा कि मैंने आपको बोला है कि छः महीने की current affairs या जो भी कंपाइलेशंस है current affairs के वो हम सब कंप्लीट करेंगे इस मंथ। ठीक है, तो एक टॉपिक मैंने आपको कंप्लीट करवाया था जिसमें मैंने आपकी जितनी भी लोग थे, जितने भी आपकी फेमस पर्सनैलिटी, अपॉइंटमेंट, डेथ वगैरह, वो इससे पहले वाले वीडियो में मैंने कवर करवाई। नहीं देखी तो देख लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आएंगे। आज के वीडियो में जो हम कवर करने वाले हैं वो करने वाले हैं अवार्ड्स और कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स या प्लेसेस जो अभी चर्चा में रही थी वो। ठीक है, तो उन सब के बारे में हम चर्चा करेंगे, उन सब के बारे में हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, दूसरी चीज़ मैं कुछ सीरियस, मतलब पिछले वाले वीडियो में कुछ कमेंट्स देख के मुझे थोड़ा बड़ा सा शौक होया। कई सारे लोगों ने लिखा था सर हिंदी में पीडीएफ दो, हिंदी में दियो, हिंदी में लिखवाओ। अरे भाई, मतलब मैं शौक होया ये चीज़ पढ़कर कि ऐसे लोग ये कमेंट कर रहे हैं जिनको सौ नंबर का पेपर क्या है English में देना है। मतलब आपके पेपर में सौ नंबर की English आने वाली है। वो लोग नाम, मतलब अगर कोई सब्जेक्ट अगर मैं English में पढ़ा रहा हूँ, हो सकता है आपको नहीं समझ में आया, आप हिंदी मीडियम से हो, बट यहाँ पर सिर्फ नाम लिखे हुए हैं मैंने English में, मतलब अजय लिखा है मैंने English में, तो एक इंसान बोल रहा है नहीं आप तो हिंदी में इसको अजय लिखो, ठीक है, तभी मुझको समझ में आएगा। तो भाई मैं ऐसे लोगों, मतलब मुझे थोड़ा सा शौक हो जाता है कि यार ऐसे आप लोग कैसे सौ नंबर का पेपर फाइट करो English का। ठीक है, तो ये छोटी छोटी चीज़ों पर रोना गाना छोड़ दो, ठीक है, क्योंकि पेपर और आपका सिलेक्शन बैकग्राउंड देख के नहीं होता है। ठीक है, आप किस बैकग्राउंड से आए हो, हिंदी से आए हो, English से आए हो, उर्दू से आए हो, संस्कृत से आए हो, doesn't it it all doesn't matter in the examination. Only thing that matter in the examination कि आप अच्छा कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो। तो जहाँ से भी जो भी चीज़ अच्छी करें, थोड़ा सा अपने आप मेहनत करना सीखो। ठीक है, ये बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं, इन पर रोना गाना कम करो। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम। हमारा टॉपिक है आज का अवार्ड्स और काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये भी, इससे भी कई सारे क्वेश्चन पेपर में आने वाले हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो बहुत बार पेपर में आता है वो है पद्म अवार्ड्स। अभी 2020 में भी पद्म अवार्ड्स की घोषणा हुई, ठीक है, किन किन को मिले हैं, तो ये चीज़ आप याद रखना। सबसे बड़ा जो सिविलियन अवार्ड है इंडिया का वो है भारत रत्न, वो भी 2019 में दिया गया था। आप इसको एक बार देख लेना, मैंने नहीं लिखा है यहाँ पर, ठीक है। तो अगर मैं आपको एक बात बताऊं कि सबसे बड़ा अवार्ड है भारत रत्न, उसके बाद जो फिर आते हैं हमारे पास वो आते हैं पद्म अवार्ड। अब पद्म अवार्ड तीन प्रकार के होते हैं, तो सबसे बड़ा जो पद्म अवार्ड है वो है पद्म विभूषण, ध्यान रखना पद्म विभूषण बड़ा वर्ड। फिर उसके बाद आता है पद्म भूषण, उससे छोटा वर्ड, और फिर सबसे लास्ट में आता है पद्म श्री, सबसे छोटा वर्ड। अगर कभी आप भूल जाओ तो याद रखना सबसे बड़ी स्पेलिंग वाला होगा सबसे बड़ा, फिर उससे छोटी वाली, फिर बीच वाला, और सबसे छोटी वाला कौन सा आपका आ, सबसे लास्ट वाला। तो पद्म विभूषण। अब देखो क्या है, मैंने यहाँ पर सिर्फ पद्म विभूषण जो है वो लिखे हैं और पद्म भूषण और पद्मश्री मैंने नहीं लिखे हैं, क्यों? बहुत सारे हैं, आप लोग इनको याद नहीं करना अभी, ठीक है। पर अगर पेपर में ध्यान से देखना, इस चीज़ को ध्यान से समझना कि चार पाँच दिन तक आपका पेपर चलता है, पहले दिन हुआ पेपर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, पर तीन चार दिन में अगर आपका, एक मिनट, एक मिनट, हम्म, तो अगर आपका तीन चार दिन बाद पेपर है तो एक एसएससी की सबसे अच्छी बात है कि अगर एक पेपर में कोई चीज़ आ रही है तो ध्यान रखना वो सभी सब पेपरों में आएगी, उससे रिलेटेड सब क्वेश्चन जो हैं वो सब पेपर में आएंगे। आपको अगर यकीन नहीं होता तो आप पुराने पेपर उठा के देख लो, अगर कोई टॉपिक से क्वेश्चन पूछा है तो वो हर एक शिफ्ट में उस टॉपिक से लगभग क्वेश्चन आए होंगे, ठीक है। तो अगर आपको दिख जाता है कि पद्म भूषण या पद्मश्री से क्वेश्चन पूछ रही है एसएससी, तो उसी टाइम आप पूरी लिस्ट को कहीं से डाउनलोड करना और पूरी लिस्ट को एक बार पढ़ लेना, तो इससे आपका क्वेश्चन पेपर में सही हो जाएगा। अभी से करने का कोई मतलब नहीं है, इतनी बड़ी लिस्ट को आप नहीं पढ़ सकते, ठीक है। आ, तो यहाँ पर कॉस्ट बेनिफिट नहीं है। तो पद्म विभूषण जरूर बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से पेपर में बिल्कुल क्वेश्चन आ सकता है। तो किस किस को मिला है हम एक बार देख लेते हैं। तो सबसे पहला इंसान अरुण जेटली, इनको पॉस्टुमस मिला है, मरने के बाद में इनको दिया गया है। उसके बाद जॉर्ज फर्नांडिस, इनको ये भी आपके पॉलिटिशियन है। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो अनिरुद्ध जगन्नाथ, जगन्नाथ अनिरुद्ध जगन्नाथ जो हैं वो मॉरिशस के क्या हैं आपके पॉलिटिशियन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में डायरेक्ट पूछा जाएगा कि बताइए कैसे एक विदेशी को पद्म विभूषण दिया गया है अभी, तो आपको याद रखना है कौन है, अरुण अनिरुद्ध जगन्नाथ है। उसके बाद अगर बात करूँ तो मैरी कॉम बॉक्सर है, ठीक है। उसके बाद अगर बात करूं Channulal Mishra, it's a very important, ये सिंगर है, तो ये डायरेक्ट पेपर में क्वेश्चन आ जाएंगे कि चन्नूलाल मिश्र कौन है बताओ, तो ये सिंगर है, ठीक है। सुषमा स्वराज, इनको भी पॉस्टुमस दिया गया है। और उसके बाद है आपका विस्बेस ए स्वामी जी हैं, आप इनका नाम ही बहुत कठिन है, स्पिरिचुअल लीडर है, तो आप याद रख लो इसको, विस्बेस हाथी रत्था स्वामी टाइप का ये नाम है, तो आप इस स्वामी स्वामी जी से आप इनको याद रख लेना, पूरा नाम याद करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। स्पिरिचुअल लीडर है, इनको क्या करा गया है, दिया गया है। तो एक कुछ लोग हैं जिनको क्या मिला है आपका पद्म विभूषण आपका दिया गया है, ठीक है। पद्म श्री भी मिला है और पद्म भूषण भी मिला है, लगभग बहुत सारे लोग हैं, इनको आप, मैंने आपको जो ट्रिक बताई है उसके हिसाब से आप इनको कर लेना, अभी से याद करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद अगर हम बात करें तो उसके बाद बात आती है सरस्वती सम्मान की। उनतीसवां सरस्वती सम्मान जो है वो आपको पता होना चाहिए कौन से फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है, के के बिरला फाउंडेशन इसके द्वारा दिया जाता है। और एक किसको दिया गया है आपका वासुदेव मोही को। किसको दिया है आपका रिसेंटली जो सरस्वती सम्मान दिया गया है वो दिया गया है आपका वासुदेव मोही को। और इसके बाद आता है साहित्य अकादमी अवार्ड। इसमें ये याद रखना जरूरी नहीं है कि किस किस को दिया गया है, कि बहुत सारे लोगों को ये दिया जाता है, ठीक है। बस आपको इतना याद रखना है कि तेईस लैंग्वेज में दिया जाता है, तेईस भाषाओं में ये अवार्ड क्या है आपका दिया जाता है। कौन सा आपका साहित्य अकेडमी।
ठीक है, अब आते हैं हम। आ, उसके बाद का जो अवार्ड है वो है मूर्ति देवी पुरस्कार। अब मूर्ति देवी पुरस्कार again it's a very important पुरस्कार जो दिया गया है वो है विश्वनाथ प्रताप को। किसको दिया गया है आपका मूर्ति देवी पुरस्कार दिया गया है विश्वनाथ प्रताप को। उसके बाद का इम्पोर्टेंट अवार्ड है व्यास अवार्ड, व्यास सम्मान, काफ़ी इंपॉर्टेंट सम्मान है। एक इसको मिला है आपका नासिरा शर्मा को, याद रखना ये सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट अवार्ड है, आप इनको याद रखो। तो व्यास सम्मान दिया गया है नासिरा शर्मा को, मूर्ति देवी अवार्ड दिया गया है आपका विश्वनाथ प्रताप को, ठीक है। और उसके बाद बात करते हैं बिहारी सम्मान की। तो बिहारी सम्मान भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक इसको दिया गया है आपका अचलन सिंह भाटी, क्या इसको दिया गया आपका भाटी को क्या है आपका बिहार सम्मान दिया गया है, बी से भी आप कनेक्ट कर लेना याद रखने के लिए, ठीक है। तो बिहार सम्मान किसको दिया गया है, भाटी को दिया गया है। अभी यहाँ पर बहादुरी गैलेंट्री अवार्ड्स जो आपके बहादुरी के लिए जो पदक दिए जाते हैं उनकी भी क्या है आपकी घोषणा हो चुकी है गैलेंट्री अवार्ड्स की, जिसमें जो सौर चक्र है वो तीन लोगों को मिला है इस बार, ठीक है। तो मेजर एक मिनट, तो जो सौर चक्र है वो तीन लोगों को मिला है इस बार, याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें पहले हैं मेजर अनिल यूआरएस, ध्यान रखना कौन है आपके पहले मेजर अनिल यूआरएस, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो फिर दूसरे हैं आपके कृष्ण सिंह रावत और तीसरे हैं आपके आलोक, आलोक कुमार, ठीक है। तो तीन लोगों को सौर चक्र दिया है, एक है मेजर अनिल यूआरएस, कृष्ण सिंह रावत और आलोक कुमार, ठीक है। इन तीन लोगों को क्या दिया गया है भारत सरकार ने अभी सौर चक्र क्या है आपका दिया गया है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें तो बहुत ही इंपॉर्टेंट अवार्ड है फर्स्ट महालनोबिस अवार्ड, पहला, ये पहला पुरस्कार है, पहली बार ये दिया गया है, पहला महालनोबिस सम्मान, फर्स्ट महालनोबिस अवार्ड जो है जो स्टेटिस्टिक सांख्यिकी के क्षेत्र में दिया जाता है। किसको दिया गया है आपका आरबीआई के पूर्व गवर्नर, एक्स गवर्नर आरबीआई के रंगराजन। किसको दिया गया है आपका आरबीआई के जो पूर्व गवर्नर है, एक्स गवर्नर है आरबीआई को, रंगराजन को अवार्ड क्या है आपका दिया गया है, ठीक है। एक मिनट यार, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो गांधी नोबेल पीस अवार्ड, जो गांधी नोबेल पीस अवार्ड है वो किसको दिया गया है आपका कन्हैया त्रिपाठी को दिया गया है। किसको दिया गया है? डॉक्टर कन्हैया त्रिपाठी को दिया गया है गांधी नोबेल पीस अवार्ड, ठीक है। अगर शांति सम्मान, गांधी शांति सम्मान अगर आता है पेपर में तो आपको किसको टिक लगाना है? डॉक्टर कन्हैया त्रिपाठी को, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं अगले अवार्ड्स के बारे में, काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट अवार्ड्स हैं। तो अगर बात करूं चमेली देवी अवार्ड, काफ़ी इंपॉर्टेंट अवार्ड है, ये पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है, याद रखना ये किसके क्षेत्र में दिया जाता है आपका पत्रकारिता जर्नलिज्म के क्षेत्र में दिया जाता है। किसको दिया है? रोहिणी मोहन को, रोहिणी, रोहिणी मोहन को और Arfa Khanum. It's a very important, दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
रोहिणी मोहन को दिया गया है और किसको दिया गया है आपका अरफा खानम को ये अवार्ड दिया गया है। उसके बाद अगर हम बात करें J D Birla award, J D Birla सम्मान जो है वो किसका दिया गया है आपका रूपा मलिक को। किसको दिया गया है आपका रूपा मलिक को। उसके बाद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अवार्ड है जो इस बार पेपर में आने के चांसेस हैं, Subhash Chandra disaster management award, Subhash Chandra disaster management award, ठीक है। आपदा प्रबंधन जो आपका पुरस्कार है सुभाष चंद्र बोस, सुभाष चंद्र आपदा प्रबंधन पुरस्कार, वो दिया गया है। उत्तराखंड का डिसास्टर मैनेजमेंट सेंटर है, उत्तरा उत्तराखंड का एक आपदा प्रबंधन केंद्र है उसको, और आपका कुमार आ, आ, कुमार मुन्नन सिंह को। किसको दिया गया है आपका जो व्यक्ति है वो है कुमार मुन्नन सिंह, और आपके जो संस्था है वो है उत्तराखंड की एक संस्था है डिसास्टर मैनेजमेंट सेंटर उत्तराखंड, इनको ये अवार्ड क्या है आपका दिया गया है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें तो लता मंगेशकर अवार्ड, याद रखना it's a very important award, ये मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा दिया जाता है लता मंगेशकर अवार्ड। अगर इसकी अगर मैं बात करूं लता मंगेशकर अवार्ड की तो सुमन कल्याणपुर को मिला है 2017 का और 2018 का मिला है कुलदीप सिंह को। एक्चुअली इन इन पुरस्कारों की घोषणा अभी हुई है, ठीक है, मतलब तब से ये मिले ही नहीं थे तो अभी इनकी घोषणा हुई है। तो 2017 का दिया है सुमन सुमन कल्याणपुर को और 2018 का दिया है कुलदीप सिंह को, ठीक है। अगर मैं बात करूं Jnanpith Jnanpith award, very important award 2019 का 2020 में अभी नहीं मिला है। तो मलयालम के एक कवि हैं आचिकतम अच्युतम, अचिक इनका नाम ही बहुत खतरनाक खतरनाक है, अकितम अच्युतम है, ठीक है। इनको ये अवार्ड दिया गया है, डबल ए कर लेना आप, डबल ए से इनको याद रख लेना, ठीक है। ज्ञानपीठ अवार्ड 2019 मलयालम पोइट को ये दिया गया है, ठीक है। इसके बाद बहुत ही इंपॉर्टेंट अवार्ड है Indira Gandhi award for peace disarmament and development, काफ़ी महत्वपूर्ण अवार्ड है। इंदिरा गांधी शांति निशस्त्रीकरण और विकास के लिए सम्मान, मैं दोबारा बोल रहा हूँ हिंदी में, इंदिरा गांधी शांति निशस्त्रीकरण और विकास के लिए सम्मान, ये किसको दिया गया है? डेविड एटनब्रो को। वेरी इंपॉर्टेंट, किसको दिया गया है आपका? डेविड एटनब्रो को, ठीक है। उसके बाद राजा राम मोहन रॉय अवार्ड, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट अवार्ड है, ये किसको दिया गया है? गुलाब कोठारी को। किसको दिया गया है आपका? गुलाब कोठारी को दिया गया है। इसके बाद आते हैं मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड, खैर एक कई सारे लोगों को मिलता है मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड, पर इसमें इंडियंस जो हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, किस इंडियंस को चुना है ये पेपर में आ सकता है, तो याद रखना कैलाश सत्यार्थी जो भार, दूसरे भारतीय थे जिनको दूसरा नोबेल प्राइज मिला था पीस का, और अजीत सिंह, और 10 अदर लोगों को ये मिला है। तो दो भारतीय हैं कैलाश सत्यार्थी और अजीत सिंह, उसके अलावा 10 और लोग हैं जिनको कौन सा अवार्ड दिया है? मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड मिला हुआ है, ठीक है, ये चीज़ आप याद रखना। उसके बाद अगर हम बात करें तो इंदिरा गांधी, देखो इंदिरा गांधी पे दो अवार्ड हैं, एक तो अवार्ड है डिसआर्मामेंट, पीस और डेवलपमेंट को लेकर, और एक अवार्ड है नेशनल इंटीग्रेशन, मतलब राष्ट्रीय एकता।
राष्ट्रीय एकता को लेकर इंदिरा गांधी अवार्ड, और ये आपको अभी मैंने बताया था वो, तो याद रखना national integration, Indira Gandhi national integration जो अवार्ड है वो मिला है चंद्री प्रसाद भट्ट को। किसको मिला है आपका? चांदी प्रसाद भट्ट को ये क्या है आपका अवार्ड दिया गया है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट अवार्ड है लाल बहादुर शास्त्री अवार्ड। लाल बहादुर शास्त्री अवार्ड ये किसको दिया गया है आपका? मंजू मंजू शर्मा को। ये पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के फील्ड में या आपके एडमिनिस्ट्रेशन के फील्ड में बहुत अच्छे काम के लिए अवार्ड दिया जाता है लाल बहादुर शास्त्री अवार्ड, ठीक है, क्योंकि इनके नाम पर ही लावाशना आपकी आईएएस अकेडमी है, ठीक है। तो किसको दिया है? मंजू शर्मा को दिया है। अगर मैं बात करूं तो एशिया गेम चेंजर अवार्ड, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट अवार्ड है जो किसको दिया गया है? छाया शर्मा को। एशिया गेम चेंज अवार्ड किसको दिया गया है आपका? छाया शर्मा को ये दिया गया है। उसके बाद हम कुछ पुरस्कार स्पोर्ट्स अवार्ड की बात करें तो अभी हाल ही में घोषणा हो चुकी है स्पोर्ट्स अवार्ड की, तो कई सारे स्पोर्ट्स अवार्ड की घोषणा हुई है, जिसमें मैंने जो लिखा है वो है राजीव गांधी अवार्ड। ये सेम बिल्कुल वैसा ही है सर, राजीव गांधी अवार्ड कम है तो इनको आप याद कर सकते हो, बिल्कुल पेपर में आते हैं। उसके बाद आते हैं अर्जुन अवार्ड, ये बहुत सारे होते हैं, अर्जुन अवार्ड बहुत सारे होते हैं तो मैंने यहाँ पर लिखे नहीं है, पर मैंने आपको जैसा पद्मश्री के बारे में बताया कि अगर पेपर में आपको दिख जाता है कि अर्जुन अवार्ड से क्वेश्चन आ रहा है तो वो आपको फिर एक लिस्ट डाउनलोड करके पूरे अर्जुन अवार्ड जिसे इसको भी मिला है वो आपको पढ़ने हैं, ठीक है। अभी कोई मतलब नहीं है इनको पढ़ने का, ये बहुत ज़्यादा है, आ, कोई मतलब नहीं है। अगर उस टाइम अगर आपको दिख जाता है कि पेपर में अर्जुन अवार्ड से क्वेश्चन आ रहे हैं तो आप जाइए इस लिस्ट को उठाइए और आप पढ़ लेना एक बार, ठीक है। अभी आप राजीव गांधी देखिए किसको किसको मिला है, ये भारत का सबसे बड़ा स्पोर्ट्स अवार्ड है, ध्यान रखना। राजीव गांधी जो है वो क्या है, भारत का सबसे बड़ा क्या है, स्पोर्ट्स अवार्ड है। किसको किसको दिया है? रोहित शर्मा को दिया है, ठीक है। मानिका बत्रा बहुत ही बढ़िया खिलाड़ी है टेबल टेनिस की। उसके बाद रानी रामपाल हॉकी की बहुत अच्छी प्लेयर है। आपका मरियन थंगावेलू आपको पता है पैरा एथलीट है, ठीक है, मरियप्पन थंगावेलू। और उसके बाद विनेश फोगट, ये आपकी क्या है, आपकी रेसलर है। तो इनको क्या दिया गया है इस बार सबसे ज़्यादा, पहली बार ऐसा हुआ है इतने सारे लोगों को राजीव गांधी अवार्ड क्या है आपका दिया गया है। रोहित शर्मा, मानिका बत्रा, रानी रामपाल, मरियप्पन थंगावेलू और विनेश फोगट, इन लोगों को क्या दिया है आपका राजीव गांधी अवार्ड दिया गया है, आप लोग याद रखें, ठीक है। तो इसके बाद हम देखते हैं अगले अवार्ड कौन-कौन से हैं। तो अगर हम बात करें हॉकी इंडिया के एनुअल अवार्ड किसको दिए गए हैं, तो दो लोगों को दिए हैं, मनप्रीत सिंह जिसमें मेल का अवार्ड मिला है मनप्रीत सिंह को, और फीमेल का अवार्ड दिया है आपका रानी रामपाल को। जो फीमेल का अवार्ड है वो किसको दिया है आपका रानी रामपाल को दिया है, ठीक है। आईसीसी अवार्ड 2019 ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आईसीसी अवार्ड किस किस को दिए हैं तो याद रखना cricketer of the year Garry Sobers trophy है, गैरी सोबर्स ट्रॉफी मिलती है क्रिकेटर ऑफ द ईयर को, तो ये किसको दिया गया है? बेन स्टोक्स को। याद रखना Garry Sobers trophy cricketer of the year का अवार्ड किसको मिला है? बेन स्टोक्स को मिला है। ओडीआई क्रिकेटर रोहित शर्मा है, टेस्ट क्रिकेटर पैट कमिंस है। ओडीआई क्रिकेटर कौन है आपका? रोहित शर्मा है। और टेस्ट क्रिकेटर कौन है आपका? पेस्ट पैट कमिंस है।
T twenty performance of the year है दीपक चाहर, एकमात्र भारतीय जिसने टी ट्वेंटी क्रिकेट में क्या लिया है, इंडियन की तरफ से हैट्रिक ली है, ठीक है। तो ये आईसीसी क्या है अवार्ड्स है, ठीक है, 2019 2020 में अभी नहीं मिले हैं। अगर मैं बीसीसीआई अवार्ड्स की बात करूं तो CK Naidu life time achievement award दिया गया है श्रीकांत को। बीसीसीआई के अवार्ड्स की अगर मैं बात करूं तो CK Naidu life time achievement award दिया गया है किसको आपका, श्रीकांत को। Polly Umrigar award, Polly Umrigar award जो बेस्ट मेल प्लेयर को मिलता है, बेस्ट इंटरनेशनल जो प्लेयर होता है उसको मिलता है, किसको दिया गया है, जसप्रीत जसप्रीत बुमराह को। किसको मिला है, जसप्रीत बुमराह को। और फीमेल में, वुमन में बेस्ट इंटरनेशनल प्लेयर का अवार्ड मिला है पूनम यादव को। किसको मिला है आपका, पूनम यादव को ये अवार्ड क्या है आपका मिला है, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं Laureus sport award, Laureus sport award में बात करूं तो मैन का अवार्ड दिया है लियोनेल मेसी को और वुमन का मिला है साइमन बिल, किसको, साइमन बिलस को। साइमन बिलस मतलब ये वही है साइमन जो क्या बोलते हैं जिम्नास्टिक खेलती है, यूएसए की है, बहुत ही तगड़ा जिम्नास्टिक खेलती है आपकी, ठीक है, साइमन बाइल्स को, ठीक है, वुमन का अवार्ड मिला है। ऑस्कर अवार्ड की बात कर लेता हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ऑस्कर अवार्ड, ठीक है। फिल्म के क्षेत्र में सबसे बड़ा बड़े अवार्ड हैं ऑस्कर। जो बेस्ट फिल्म का अवार्ड है, जो बेस्ट फिल्म का ऑस्कर अवार्ड है वो मिला है पैरासाइट को। किसको मिला है, पैरासाइट को। जो डायरेक्टर थे वो थे बोंग जू, बोंग के नाम से आप इनको याद रख लेना कि जो डायरेक्टर थे कौन थे, बोंग। और ए बेस्ट डायरेक्टर का भी अवार्ड मिला है इनको। किसका अवार्ड मिला है, बेस्ट फिल्म पैरासाइट है। और बेस्ट डायरेक्टर कौन है, तो पैरासाइट के डायरेक्टर थे कौन आपके, बोंग, ये बेस्ट डायरेक्टर भी हैं। बेस्ट एक्टर, बेस्ट एक्टर कौन है आपका, जैक्विन फोनिक्स। जैक्विन फोनिक्स वही जोकर पिक्चर आपने देखी होगी, काफ़ी अच्छी पिक्चर है, आप देख सकते हो। तो जैक्विन फोनिक्स जिन अभी जोकर जो पिक्चर आई थी उनको मिला है बेस्ट एक्टर का अवार्ड, बहुत ही अच्छी एक्टिंग करी थी। और बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है रेनी जेलबीगर, रेनी जेलबीगर को। रेनी से आप इसको याद रख लेना, बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है रेनी को, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें पचासवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव, पचासवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव इंडिया का 50 इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल, ये याद रखना, ये हमेशा ही गोवा में होता है। ये कहाँ पर होता है, हमेशा से कहाँ पर होता है, गोवा में होता है। थीम क्या थी, एक भारत श्रेष्ठ भारत। इस बार की जो थीम थी वो क्या थी, एक भारत श्रेष्ठ भारत। फोकस कंट्री कौन थी, रसिया थी। जो फोकस कंट्री कौन थी आपकी, रसिया थी। Best film golden peacock award है, बेस्ट फिल्म का जो अवार्ड होता है वो सबसे बड़ा अवार्ड है इस महोत्सव का, जिसका नाम है आपका गोल्डन पीकॉक अवार्ड। वो किसको दिया गया है, पार्टिकल्स को। किसको दिया गया है आपका, पार्टिकल्स को दिया गया है, ठीक है।
उसके बाद अगर हम बात करें राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड की, नेशनल फिल्म अवार्ड, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों की अगर बात करें तो सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड मिला था हिल्लोर को, एक गुजराती फिल्म है, ठीक है। और बेस्ट एक्टर का अवार्ड, जो सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड था वो दो लोगों को मिला था, आयुष्मान खुराना को, विक्की कौशल को। और बेस्ट एक्ट्रेस मतलब जो आ, क्या नहीं अभिनेत्री का अवार्ड मिला था कीर्ति सुरेश को। और Hindi film, best Hindi film की अगर मैं बात करूं तो वो थी अंधाधुन। कौन सी पिक्चर थी आपकी अंधाधुन, आप सबने देखी होगी, बहुत अच्छी मूवी थी। तो ये नेशनल फिल्म क्या थे आपके अवार्ड थे, आप इनको एक बार देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं कुछ इंटरनेशनल प्राइजेस की बात कर लूं तो सबसे इंपॉर्टेंट है इंटरनेशनल बुकर प्राइज, अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार, बुकर प्राइज वो किसको मिला है आपका, याद रखना मैरी की लुकास, मैरी की लुकास को ये क्या है आपका अवार्ड दिया गया है इस बार। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्राइज है, इंटरनेशनल बुकर प्राइज है, याद रखना। बुकर प्राइज दो टाइप के हैं, एक है इंटरनेशनल और एक है सिंपल। तो इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2020 में मिल चुका है, मेन बुकर प्राइज अभी 2020 में नहीं मिला है। इंटरनेशनल बुकर प्राइज मिला है मार्की लुकास को, बुक इनकी है discomfort of evening, discomfort of evening के लिए इनको ये प्राइज क्या है आपका मिला है, ठीक है। Abel award, Abel award mathematics का सबसे बड़ा अवार्ड है, मैथमेटिक्स की फील्ड में दिया जाने वाला ये सबसे बड़ा अवार्ड है, ठीक है। एक इसको मिला है तो याद रखना, ये मिला है आपका हिलेल हिलेल ट्रस्टिन ट्रस्टिन वर्ग को और गिरीगेरी मर्ग्यूलस को, गिरीगेरी मर्ग्यूलस को और हिलेल ट्रस्टन वर्ग को ये अवार्ड क्या है आपका दिया गया है। कौन सा अवार्ड आपका, एविल अवार्ड, एविल सम्मान मैथमेटिक्स का, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं मिस वर्ल्ड 2019, मिस वर्ल्ड 2019 कौन थी, टोनी एनसिंग थी। मिस अर्थ की बात करूं तो मिस अर्थ कौन थी, नियाला पिमकिस थी, ठीक है। मिस यूनिवर्स की बात करूं तो जुंजी विनी टुंजी थी, जुंजी विनी टुंजी साउथ अफ्रीका की मिस यूनिवर्स थी, ठीक है। तो ये आप याद रख लेना, it's not actually very important, फिर भी आप याद रख लो, 2019 की है, 2020 में अभी नहीं मिला है। हाँ, मैंने जैसा बताया बुकर प्राइज 2019, इंटरनेशनल बुकर प्राइज अभी देखा था हमने, पर अब हम देख रहे हैं बुकर प्राइज 2019। तो बुकर प्राइज 2019 मिला था दो लोगों को, मार्केट मार्गेट एटा एटवुड, मार्गेट एटवुड इनकी बुक थी द टेस्टामेंट, इसके लिए इनको मिला था। और एवारिस्टो, एवारिस्टो को किसके लिए मिला था आपका, गर्ल वुमन एंड अदर, किस बुक के लिए मिला था आपका, गर्ल वुमन एंड अदर के लिए इनको क्या मिला था आपका, प्राइज मिला था, ठीक है। तो ये आप याद रखना। उसके बाद कुछ और इम्पोर्टेंट अवार्ड हैं, विश्व खाद्य पुरस्कार वर्ल्ड फूड प्राइज 2020 का है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। किसको मिला है आपका, रतन लाल को। किसको दिया गया है आपका, रतन लाल को ये अवार्ड क्या है आपका दिया गया है, ठीक है।
उसके बाद अगर मैं बात करूं रिचर्ड डिक्सन पुरस्कार, एक काफ़ी इंपॉर्टेंट अवार्ड है और एक इसको दिया गया है आपका जावेद अख्तर को दिया गया है और पहला भारतीय जिनको ये अवार्ड मिला है। उसके बाद टेम्पल्टन पुरस्कार ये भी 2020 में मिल चुका है, फ्रांसिस कॉलिंस को दिया गया है। एक किसको दिया गया है? फ्रांसिस कॉलिंस को ये पुरस्कार दिया गया है। उसके बाद अगर मैं बात करूं UNESCO Guillermo Cano prize, UNESCO Guillermo Cano prize एक किसमें दिया जाता है? प्रेस की जो फ्रीडम है उसके लिए अवार्ड दिया जाता है। एक किसको दिया गया है आपका? जीनत बिडोया, जीनत बिडोया लीमा को ये प्राइज़ दिया गया है। उसके बाद अगर मैं बात करूं Stockholm water prize, Stockholm water prize किसको मिला है? जॉन कैरी को मिला है। और अगला बहुत ही important award Pritzker architecture prize. अब ध्यान रखना ये एक होता है पुलित्जर, पुलित्जर अलग है, प्रिट्जर अलग है। प्रिट्जर अवार्ड जो है वो आर्किटेक्चर की फील्ड में दिया जाता है। किसकी फील्ड में दिया जाता है? आर्किटेक्चर की फील्ड में, ठीक है। एक इसको दिया गया है तो याद रखना युवोन, इवोन और किसको दिया गया है आपका? सैली। इवोन और सैली याद रख लेना आप, ये तो बहुत कठिन नाम है, पर आप इवोन और सैली इनको इस बार का प्रिट्जर प्राइज क्या है आपका दिया गया है, ठीक है। अब हम आते हैं कुछ और इम्पोर्टेंट प्राइज अवार्ड्स के ऊपर। तो जो प्राइज़ है, एक प्राइज़ है आपका Gulbenkian prize, Gulben Gulbenkian prize for humanity, Gulbenkian prize for humanity, ठीक है। आ, पहली बार ये अवार्ड दिया गया है। किसको दिया गया है आपका? ग्रेटा थनबर्ग को। ग्रेटा थनबर्ग के वही लड़की है स्वीडन की जिनको टाइम मैगजीन के कवर पेज पे टाइम मैगजीन ने पर्सन ऑफ द ईयर इनको दिया था। किसको? आपका ग्रेटा थनबर्ग को। याद रखना गुलबेंकियन प्राइज फॉर ह्यूमैनिटी, मानवता के लिए गुलबेंकियन अवार्ड है, वो किसको दिया गया है आपका? ग्रेटा थनबर्ग को। बहुत ही इंपॉर्टेंट लड़की है, किसकी? स्वीडन की। जेसीबी प्राइज फॉर लिटरेचर ये दिया है माधुरी विजय को, किसके लिए? The war far field के लिए। It's not actually very important, एक बार देख लेना। ये आपके अवार्ड हैं, इनको आप पढ़ लेना एक बार। इसके बाहर अगर कोई क्वेश्चन आता है तो फिर वो कोई से भी नहीं बनने वाला। उल्टे सीधे अवार्ड से अगर कोई क्वेश्चन आता है ना तो हम इनको याद रख सकते। It's all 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 about awards. इतने अवार्ड्स आप याद रख लीजिए और इतने अवार्ड्स आप अच्छे से पढ़ लीजिए, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो उसके बाद बात आती है किसकी? इंपॉर्टेंट साइट्स की। कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स थी या कुछ इंपॉर्टेंट स्थल थे, ठीक है, जो अभी न्यूज़ में रहे, उनके बारे में आपको बता देता हूँ थोड़ा सा। एक स्थल था आपका भोपाल, जो अभी न्यूज़ में रहा था। क्यों न्यूज़ में रहा था मैं आपको बताता हूँ। सर अभी भोपाल में आपको पता है सौर स्मारक है। भोपाल में आपको पता है सौर स्मारक है और पूरे इंडिया में कहीं पर नहीं है, सिर्फ भोपाल में है। जो लोगों जो लोग मध्य प्रदेश में होंगे उनने देखा है, या जो लोग मध्य प्रदेश में आते हैं घूमने के लिए वो इसको ज़रूर देखना, बहुत अच्छा है। अभी इसमें क्या है, कांसे का भारत माता का स्टैच्यू का इनॉग्रेशन करा है। अभी इसमें क्या बना हुआ है आपका नया भारत माता का स्टैचू क्या है आपका बना है, किसमें आपका शौर्य स्मारक में, भोपाल में, ठीक है। अभी क्या है, हबूबी हबे क्या बोलते हैं इसको, हुबाली, हुबाली, हुबाली कर्नाटक में क्या है, एक रेल म्यूजियम तैयार करा है, ठीक है। रेलवे मिनिस्ट्री ने बहुत ही अच्छा ये म्यूजियम है, कभी मैं कर्नाटक जाऊंगा तो ज़रूर इसको देखूंगा, ठीक है। उसके बाद ये अभी चाइना से बहुत हमने झड़पें करी, गलवान वैली पेपर में पूछा जा सकता है कहाँ पर है, तो याद रखना है आपको ईस्टर्न लद्दाख में है। कहाँ पर है आपका, ईस्टर्न लद्दाख में या पूर्वी लद्दाख में मौजूद है आपकी गलवान घाटी। हाँ, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, आर आर वेंकटपुरम पेपर में डायरेक्ट आएगा ये आर आर वेंकटपुरम क्या है, तो याद रखना है आर आर वेंकटपुरम एक गांव है विशाखापट्टनम का, जहां पर अभी आपको पता होगा ये ब्याज गैस लीक की घटना हुई। ब्याज गैस लीक मतलब एलजी का कारखाना था जहां पर स्टीरीन नाम की गैस का रिसाव हुआ, विशाखापट्टनम में गैस की रिसाव हुई, वहां पर ये इंसिडेंट हुआ, ये डिसास्टर हुआ, कहाँ पर हुआ आपका, आर आर वेंकटपुरम में हुआ, ठीक है, क्लियर है। अ, पहला ऐसा राज्य जिसने कोविड सेस लगाया पेट्रोलियम के ऊपर, पेट्रोलियम के ऊपर जिसने कोविड सेस लगाया वो पहला राज्य कौन सा है आपका, नागालैंड है। वो पहला राज्य कौन सा है आपका, नागालैंड है। अभी विंग्स इंडिया 220 करके एक फेस्टिवल या, अ, समारोह हुआ, वो कहाँ पर हुआ, तो आपको याद रखना है बेगमपेट एयरपोर्ट हैदराबाद में। ये वैसे एयरपोर्ट भी आपको याद रखना है, स्टैटिक GK में इंपॉर्टेंट है। बेगमपेट अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है, तो आपको याद रखना है हैदराबाद है, जहाँ पर एक समारोह हुआ था जिसका नाम था विंग्स इंडिया 220, ठीक है। अगर मैं बात करूं तो पहला India first international women trade centre, Bharat का पहला अंतर्राष्ट्रीय महिला ट्रेड सेंटर व्यापार केंद्र कहाँ पर बना, तो याद रखना केरला के, केरला के अंगामलई, केरला के अंगामलई में बना है। अगर मैं बात करूं India first mobile laboratory for COVID nineteen, मतलब पहली लेबोरेटरी बनाई कोविड नाइन्टीन की, वो कहाँ पर बनाई है, बेंगलोर में बनाई है। कोविड टेस्ट की जो पहली लेबोरेटरी है मोबाइल लेबोरेटरी, वो कहाँ पर बनाई गई आपकी, बेंगलोर में। वर्ल्ड टॉलेस्ट पियर ब्रिज, जो दुनिया के सबसे बड़ी सबसे ऊंचाई ऊंचा पियर ब्रिज कहाँ पर बनाया गया, मणिपुर के नौनी में इसको क्या करा गया आपका, बनाया गया। तो कुछ ये साइट्स थी जो क्या थी आपकी न्यूज़ में थी, थी तो बहुत सारी, but it's not actually very important for your examination. तो जो भी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं वो सब चीज़ें हम करेंगे इस मंथ में। अगला जो वीडियो होगा वो दो चीज़ों पे होगा, या तो आपकी गवर्नमेंट की स्कीम्स होंगी, गवर्नमेंट के जितने भी अभियान चले हैं, जितने भी गवर्नमेंट ने अभियान स्कीम्स वगैरह चलाई हैं उन पे होगी, या आपकी स्पोर्ट्स और आपकी इकोनॉमिक्स पे होगी, तो इन दो पे होगी। या क्या बोलते हैं आपके जितने भी जीआई टैग हैं आपके, क्या बोलते हैं जितने भी अभियान वगैरह हैं गवर्नमेंट ने जो चलाए हैं उन पे अगली वीडियो होगी, उनका एक कंपाइलेशन मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। तो तब तक के लिए आ, मन लगाकर पढ़िए, घबराइए मत ही। और इसका जो पीडीएफ है वो हमारे चैनल में आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, आप वो चैनल ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में हमारी क्या है लिंक है टेलीग्राम चैनल की, आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। Thank you so much.